हलो कुल दोस्तों मैं हुजाहिरूल आपका दस्तन होस्ट और आप देखे रहे टेक्रिक लिटीव चानल वोस्त आज के जो वीडियो बहुत इंपॉर्डेन वीडियो है आपने तो वीडियो की थामनेल में देख लिए होगा तो अगर आप इस इसको साइड़न से नहीं करते ह तो आपको जिन्दी की भर में भी किसी बवाएंग का CSP नहीं मिलेगा तो क्या है चीज इसकी बारे में बात करेंगे लेकिन दोस्तों फिरी शुरू करने से पहले हैं अगर आपने मेरे चलोगा तो सब्सक्राइब कर लिजे साथ में साथ बेल आइकन की भी दबा दीजे क् नेक्स्ट वृडियो का नोटिकिशन आपको जदस्ट नहीं मिलेगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दूस्तों आज हम बात करेंगे आयफ की बारे में बहुत सरे लोग इसकी बारे में जानते हैं बहुत सरे लोग अभी नहीं शुनाया कि IABF होता क्या है दोस्तों IABF का जो मतलब है वो है Indian Institute of Banking and Finance इसके अंदर एक exam होता है BCNBF का जिसका फूलपा में Business Carpondent and Business Facilator और हाली में RBI ने mandatory कर दिया है इस exam को सारी operator की उपर मतलब जीतनी भी सारे आपका किसी भी CSPA अगर आप चलात है तो उनका जो operator है उसको IABF का जो BCNBF का जो exam हो उसको qualify करना बहुत जरूर है अगर आप qualify नहीं करेंगा तो आपका जो CSPA वो temporarily suspend हो जाएगा उसके बाद आपको थोरा सर टाइम भी दे जागा कि इसके अंदर आपको जो exam में उसको qualify करना परेगा उसके बाद क्या होगा अगर आप qualify नहीं कर पाए तो आपका जो CSPA पर्मानले suspend हो जाएगा ठीक है और जो नई CSPA लेना चाहते है तो तो पहले से आपका जो IABF का जो BCNBF का जो exam है पहले से qualify करके आपको रखना परेगा ठीक है और उस certificate को आपको सामिट काना परेगा आपका जो business correspondent है उसके जगा और आपका जो banking branch है वहाँ पर भी आपको सामिट काना परेगा अगर आप एंग नई CSP खोलना चाहते है तो दोस्ता IABF का जो exam है वो आधार की exam की जैसे है online computer based exam है आप instantly result ही मिल जाएगा आपको exam खतमाने के बाद कि आप passed out हो चुक है या फिर fail हो चुक है ठीक है लेकिन दोस्तों यह आधार के exam की तरह थोड़ा सा easy नहीं है मतलब थोड़ा सा टाब वी है और लगभग 60% से जादा लोग फास्ट एट में फेल हो जाता है इस exam को देने के बाद ठीक है क्योंकि बहुत सरी लोग casual exam में बैट जाता है और preparation कुछ नहीं लेता है directly बैट जाता है तो और जादा से जादा लोग इसलिए फेल हो जाता है क्योंकि एक्जाम थोड़ा से टाफ वी है तो आप पहले प्रिपारेशन लीजिए उसके बाद online exam के लिए seat book कीजिए आपका जो नियारे सेंटर हुआ पर उसकी बाद exam दीज़े ठीक है और instantly आपको सर्टिकर मिल जाएगा तो अभी जो लोग जादा से exam है पहले से आपको देना पड़ेगा आपका आप नहीं देंगे तो आप सस्वेंट भी हो सकते है ठीक है सारक्लोर बहुत सरी लोगों के पास पहुच चुके बहुत सरी लोग अभी तक पता है नहीं कि होता है क्या है ठीक है तो इसलिए अगर आप किस भी बैंक का CSP अगर आप चला आते हैं किसी भी बैंक का उपडर आगर आप है तो आपका जो रिजिएनल मेलेजर है उसके साथ बात कर लिजे बात करने के बाद आपका जो बिजनेस कार्स्पंट उससे भी आप पूछ सकते हैं कि आया बेपका जो एक्जाम है आपको देना पड़ेगा या पर प्रदागा क्योंकि वो लोग आपको बतावेंगे उनके पास जनकरी जनकरी रहें गएकंग Maymaiddar आख कुछ बीन बात को पतार चली जाएगा कि यह वीडियो है कितना सही है कितना गलात है ठीक है और इसके डिडियी कुछ भी प्रावलेम हो तो मुझे कॉमेट में जरूर बता हäreना क्योंकि इसके डियो आप नहीं x-cosep खोलना चाहते है तो आपके लिए तो बहुत जरूरी है ठीक है और जैसे कि मैंने बताया बहुत सरी बैंकोंने अभी तक circular लोगों अभी तक circular जारी नहीं किया तो आपको जल से जल बता भी चल जाएगा कि इस जो exam है कितना important exam है और आई आई वेप की बारे में अगर आप पूल विस्तार से जानना चाहते हैं तो मैं नीचे वीडियो की डेस्क्रिप्शन में एक लिंक भी दे दूंगा तो उस लिंक की जड़िए आप पूल डेस्क्राइब जान भी सकते हैं ठीक है तो दोस्ता आज के लिए इतने चली मिलते नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट वीडियो में एक और टफिक की बारे में बात करेंगे तो आज के लिए इतने चली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हैं